यह आई दिनों फैसन बन गया है कि जितना अधिक जो हर्स फाइरिंग कर सकता है जितना गोली चला सकता है वो बहुत बड़ा बावुबली कहलाता है यह नहीं पता चला कि गोली लगी है दर्थ तो होई रही थी और दर्थ काफी ज़्यादा हो रहा था तो मुझे लगा कि ज जाती है और सिंगिंग में जितने इंका बड़ा नाम जितना किया चानने वाले आज की घरपे ती again कर दो के दोरान गोली लगती है क्या कारणा हम इसे जानेगे सबसे परें अश्या जी कैसी है आप जी ठीक है आप लोग का शुरबाद है कैसे लगी गोली मतलब क्या एश्टेस की दोरान हो अमन्स पर गारी थी और अर्चानक दीचे से गोली आया और पैड में लग गई एक आपको कभी यह नहीं लगा कि जैसे इतने करोड़ों लोग आपके चानने वाले इतने फैन फॉलॉइंगे तो जो वह स्थापक आपको बुलाते हैं जो कि प्रोग्राम अरेंग्मेंट करते हैं तो वह इतनी सेकृरिटी इतना धीला क्यों हो गया इतना लचीला पन कैसे हो ग होगी लेकिन वापर जाने के बाद हम लोग फच जाते हैं अब उनके अकोर्डिंग चलना पड़ता है यह कारग्राम आपके च्छपरा में है और अक्सर देखा जाता कि जहां तक आरा में च्छपरा में अक्सर होती रहती होती है हवा में गोलिया जो भी मनचले हैं वो गो जो हर्सफारिंग कर सकता है जितना गोली चला सकते है वो बहुत बड़ा बाव बली कहलाता है आपके तो चाने माले करोड़ों हैं आपके एक पेच पर 11-11 मिलियन फॉलोवर्स हैं तो कहिन गई आपको क्या पता है कि कौन वो मनचला हो सकते है जिसने आप पर ऐसा गोली च पर फैंसी है क्योंकि दुनिया में रहना सिखाना और इतना नाम फेम देना तो उनहीं का है क्योंकि आज बोचपुरी में सबसे ज्यादा फोलोवर्स हैं मेरा तो इनहीं लोग के कारन है जी जी और कोई मन्च से गा करके मेरा इल्बम भी कोई हिट नहीं हुआ है मन्च से करके मैंने 11 मिलियन फोलोवर्स इतना करोड़ो फैंस मेरे हो सकते हैं तो सोचिए क्या वेरी लग्ये अच्छा मने सुना था कि उसी दिन आपके बहुत बड़ी खुश ख़बरे मिली थी कि एक मातर ऐसी कलाकार जो बिहार के जो निशा उपाद्याजी है उनको अमेरिका से से कॉल आता है कि आपको वहां पे प्रोग्राम करना है फिर हम लोग गय वहाँ पर गय तो देखे कारीकम चल रही थी फिर दो गाना गाई ही थे अभी तब तक फिर ऐसे से जब आप गोली लगी उसके बाद भी लगबग 10 मिर्ट तक आप लगातार गाना गाती रही तो क्या आपको पता नहीं से लगी है हां को गोली लगी है यह न पत्थर की चोट हमें लगा आई दिना सभी कलाकारों के शाथ हो रहा है तो मुझे लगा कि चोट लगी है जो भी बड़े सूपरस्टार जैसे पाउन सिंग जी होगे खेसारा सब किस्टी सो में आजकल पत्थर बाजी चल जैसे अभी हाली में बल्या जिले में पत्थर बा लगा तो मुझे लगा कि नहीं और बहुत तेर जलन भी होने लगी और ब्लडिंग आ रही थी तो ब्लडिंग इसलिए नहीं दिख रहा था क्यूंकि मैं ब्लेक कलर का जीन्स पहने थी उससे पता नहीं चल रहा था कि ब्लोड आ रहा है कि नहीं आ रहे है चार दिन आई सी पहले से ठीक है रेश्ट जाला करें जो इतनी जल्दी तो ठीक होगा यहीं तो क्या उनको दे के इतनी खुशी हो दाती है तो क्या यही एक तरीका है कि हम गोली चला के ही उनकी खुशी का इसहार करें नहीं खुशी के इसहार करनी है तो आउट अब बिहार जाए यह पंजाब लुद्याना साइट जाए अर्याना साइट जाए चाया आउट अब कंट्री भी जाए जैसे कलाकारों के उपर देखिए बहुत सारे पैसे उडाते हैं लोग कलाकारों को सम्मान दिया जाता है हमा यह दिखाया कि मैंने 10 फारिंग किया 50 फारिंग किया यदि आप 10 किये तुम्हें बीस करूं मतलब इसमें जादा उन लोग को बढ़ता है कि मैंने जादा उसी 500 रुपे का एक श्रीद गोली आता है जहां तक मुझे पता है तो उस 500 रुपे को आप किसी गरीब में घर्च क कि दे देजिए उड़ा दीजिए चैकी से गरीब को दे देजिए कि आपका नाम हो जीनिस में तो प्लीस प्रटेक्शन की भी तो लापरवाई सामने आते हैंकि अकर जब प्लीस प्रशासन की भी है बहुँत जादा अधिकत और सबसा बढ़ी बात सरकार का झाब क्यों कि शूट दे रखा है तो इसमें सब्सक्राइब बिहार सरकार की भी गलती क्योंकि उनको देखनी चाहिए सब चीजों पर रोक लगाने चाहिए अच्छा अंत में आप हमारे दर्शकों को क्या आनक गयाना चाहिए कि जो भी वो लोग करते हैं जो सेलिबरेट आपको देखे करते हैं और कहीं न कहीं अब तो 15-20 दिन के लिए आप कहीं जाद नहीं सकती कहीं ओट बैट नहीं सकती और जो भी प्रोग्राम होगे वो कैंसल ह हां सारे कारीक्रम के क्योंकि मैं कारेक्रम ही जादा करते हूं और एक एक दिन में दो कारेक्रमें थी हमारी और अभी कंटिन्यू सत्र ताडिक तक लगातार कारिकरम था उसके बाद तो मैं दुखित हो जाता होगा कि जब आपके इतने लोग करोड़ों चाने वाले लोग है और वहां पर कोई सरफिरा के गोली मार जाता और सारे प्रोग्राम कैंसल हो जातने एक जटके में तो कहने के मन तो बह लगता है क्योंकि हमेशा फैंस की बीच में रही हूं और आज ऐसा हो गए क्या चार-पांस दिन हो गए चार-पांस दिन से बेट पर पड़ी हूई हूं अगर आपके जिले में आता है कोई सूपरस्टार आता है तो उसको इस तरीके से करना कि गोली फाइरिंग करना होर्स फाइरिंग करना या इस तरीके से मनचली हरकते करना ये कहां तक सही है गए आपको उनको मैम को देखना तो आप अच्या तरीके से देखिए आप उनका समान करते हैं क्योंकि जब लाखों की बीडों होती हैं इसे से इनलों का मन दुखीत हो जाता है क्योंकि यहीं वो लोग हैं अगर एक महिला जाती हैं और करोड़ों के दिल में छाप छोड़ जाती है और बोजबूरी का अलग नाम होता है तो हम बस बिहार सरकार से भी कहना चाहें कि थोड़ी सी प्रोडिक्शन बढ़ाई है सुरक्षा कि एक बार कॉमेंट बाक्स में जोरू बताएगा वीडियों बने रहने के लाग सबी दर्शकों का साधवराब हो